अगर दुनिया में सबसे समझदार और वफदार जानवर की बात की जाए तो कुटो का नाम सबसे पहले आएगा दुनिया भर में कुटो की 350 से जादा नसल पाई जाती हैं जिनमें आपको रफदार, समझ और वफदारी देशने को मिलेगी लेकिन इन में से कुछ नसल ऐसी भी हैं जो की बेहत खतरनाक हैं इतनी खतरनाक कि वो किसी की जान भी ले सकती हैं यहां तक कि अपने मालिक की भी आर्मी से लेकर बड़ी-बड़ी सुरक्षा एजनसीज भी इनका इस्तमाल करती हैं आज की एपिसोड में हम बात करने वाले हैं ऐसे ही खतरनाक और तकत्वर कुत्तों के बारे में जिनने कई देशों ने बैन कर दिया है ये अर्जेंटीना की एक ब्रीड है और ये बिलकुल सफेद रंकी होती है इसे दुनिया के सबसे खतरनाक कुत्तों में माना जाता है क्योंकि जहां इनसानों का बाइट फोर्स 120 PSI होता है वहीं इनका बाइट फोर्स 500 PSI होता है जो कि एक चीता की बाइट फोर्स से भी जादा है डौगो अर्जेंटीनों का वजन 50 किलो तक हो सकता है अपने अच्छे शरीर और हाई लंग कैपसिटी की वज़े से ये काफी दूर तक भाग सकते हैं 2008 में मुरोचो नाम का एक डॉगो अर्जेंटीनो अपने गाउं की दो बच्चियों को बचाने के लिए एक फुल साइज की टाइगर से भिड़ गया था इसे एनिमल पेलेट पर भी टेलिकास किया गया 2012 में एक लाइफ प्रोग्राम के दोरान एंकर काईल देओर के साथ जो हुआ वो उसे कभी नहीं भूल पाएंगी इस ब्रीड के मैक्स नाम की कुत्ते ने उन्हें एक छोटी सी बाइट में ही ऐसा घाओ दे दिया कि उन्हें सत्तर टाके अपने चेहरे पर लगाने पड़े वो उसे किस करने आगे बढ़ रही थी जो उसे पसंद नहीं आया लगबग 10 कंट्रीज ने इस डॉग को बैन कर दिया है अमेरिका की भी कुछ सिटीज में इस डॉग को रखने की मनाई है Siberian Husky अमेरिका की कुछ वकीलों की अनुसार ये ब्रीड बहुत ही खतरनाक है वे काफी ज़दा नुकसान पहुचा सकते हैं अगर उन्हें सब्से ट्रेनिंग ना दी जाये तो इन कुट्टों के अंदर ला जवाब ताकत होती है Siberian Husky, सुंदर और वफदार भी होते हैं इनकी बेशुमर ताकत की वज़े से इनका इस्तमाल बरफिली जगाओ पर सामान को यहां से वहां ले जाने के लिए किया जाता है इन्हें रेस लगाना, वजन खीशना और जॉगिंग करना बेहत पसंद है यह कुट्टे 4 फीट उचा कूच सकते हैं, 6 फीट उची दिवार को पार कर सकते हैं, चेन तोड़ सकते हैं और यहां तक की अपना कॉलर भी उतार सकते हैं इन्हें कैद में रहना बिल्कुल पसंद नहीं इनकी उमर 12-14 साल होती है और वजन 20-30 किलोग्राम तक होता है इनका बाइट फोर्स 320 PSI तक होता है अमेरिका में 1988 में करीब 15 लोगों की मौत के जिम्मेदार भी यही है इस प्रजाती के कुट्टे आकार में छोटे होने के बाद भी बेहत खुखार होते हैं दुनिया के लगबग 12 देशों में इन्हें बैन कर रखा है इन कुट्टों में बहुत ज़ादा ताकत होती है और इनका इस्तमाल वजन खीशने वाले कॉम्पटीशन में किया जाता है इनका शरीर काफी मस्कुलर और पावरफुल होता है इनका बाइट फोर्स 235 PSI होता है यानी डौगो अर्जन्टीनों से लगबग आधी लेकिन फिर भी इनकी जबड़े की पकड़ से किसी को निकालना लगबग नामुम्किन ही है ऐसे में सबसे बहतर तरीका ये है कि आप इनकी नाग पर पानी डाल दे 2005 से 2015 तक केवल अमेरिका में ही पिट बुल की हमले से 284 लोगों की मौते हो चुकी है अगर आप इन्हें सही से टेनिंग नहीं दे सकते तो आप इन्हें खरीदने का विचार दिमाग से निकाल ही दे इनका वजन 20 किलो तक होता है और उमर 8 से 12 साल होती है इस प्रजाती के कुट्टे बुद्धीमान, बहादुर और शक्तिशाली होते हैं इस मुलायम बाल वाले कुट्टे का इस्तमाल सुरक्षा के लिए किया जाता है शुरू में इनका इस्तमाल ब्लाइन लोगों के लिए किया जाता था मगर अब इनका इस्तमाल पुलीस डॉक के तौर पर किया जाता है इन कुत्तों के एंसिस्टर्स ने वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू में एक बहुत ही इंपोर्टन रोल निभाया था इनका वजन 60 किलो और उम्र 8 से 12 साल तक होती है इनका बाइट फोर्स 328 PSI होता है साल 2014 में रॉट्वाइलर की काटने से अमेरिका में 8 लोगों की मौत हो गई थी कुछ देश जैसे आयरलेंड, सिंगापूर और मलेशिया ने रॉट्वाइलर को बैन कर रखा है इन सभी कुत्तों के बारे में आपकी क्या विचार है हमें कमेंट में जरूर बताएं